हेलो एब्रीवां वेलकम बेक टू माई चैनल मेरे चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है तो कैसे हो आप सब लोग मित करती हूँ आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और खुश होंगे अगर लोग जा रहे हैं मंदिर क्योंकि मंदिर में हम लोगों ने कूजा रखी है बैसे सुचाता घर में रखोंगी लेकिन घर में नहीं रखी फिर मंदिर पर ही रखी है अगर मेरे चैनल पर आप लोग पहली वार आयो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर अच्छा लगे शुरू करने से पहले आप लोगों को बोल दे रहे पर आप लोग आये मंदिर आप फूजा है तो फूजा करवाएंगे अगर अगर कर दो कर दो पंडी जी ने सारी तयारी करके रखी है पूजा की हम लोगों के आने से पहले ही बैसे तो पूजा घर पे कराने वाले थे लेकिन फिर बात में सोचा की घर से यादा ठीक मंदिर में रहेगी और पंडी जी भी बोले की मंदिर में ठीक रहेगा उन्हें कोई दिक्कत नहीं थे वो बोले हम घर में भी कर देंगे लेकिन मंदिर में पोजिटिविटी हम लोगों को फॉन कर दिया था कि इतने वजे यहां पर आ जाना तो हम लोग टाइम पर पहुंच गई तो सारी तैयारी तो आल लेडी थी पहले से यह बस पुजा में हम लोगों को बैठना था यह स्यू मंदिर है जहां पर हम लोग पुजा रखे हैं क मा झाल सहल खूरी तो यह संषा है रखे हैं सब लोग आ जा रहे हैं मंदिर में क्योंकि सुभा सुभा का टाइम है न तो सब लोग ऑफिस भी जाते हैं काफी लोग यहां से रास्ते पर यह रोड पर ही तो निकलते भी हैं तो आते जाते रहते हैं और मॉर्णिंग के टाइम पर मंदिर में तो बैसी भी अच्छा लगता क्यिसे अब कई बता है कि मंदिर में जितना हो सके न उतने जलदी जाओ तो अलगी फीलिंग आती है तो जगह ही है यह सलता हुट हमादिर में सारी जोज़िशन दूर होजती है अलग लगता है और पुजा का जो टाइम यह में है उच्छ लगा और यह पूजा करके मुझे बहुत अच्छी वाली feeling भी आ रही थी बहुत अच्छी वाली घर में पुजा करने से कई गो ना वेटर मुझे मंदिर में पूजा करके फिल हुआ और अभी हम लोग जा रहे हैं मंदिर में अंदर जो स्यूलेंग है ना वहाँ पे यह पूजा के जो फूल है वो चड़ाएंगे क्योंकि पूजा संपन हो चुकी है अब मंदिर में जाके स्यूजी का असीरवाद लेंगे इसके बाद यहाँ पे आएंगे फिर सारे देवी दे ले लेता हैं उसके बाद आर्टि करते हैं फिर हवन करते हैं तो आप लोग भी सामिल हो जाहिए पूजा में और यहीं से बस्ता इस्ता का असीरवाद ले लेजिए कर दो आगाई आयां तो भीव पूजा अरका बुरह तो युझा हो चुकी है और हम लोग इसाइड में बैटे है क्योंकि पंडि जी हवन कि तयार्य कर रहे है तो पंडि जी बोलने लगे आप लोग साइड वीधे जो थोड़ी प्रूपल प्रूपल पूजा हो गए अब जारी हो घर बच्चों के लिए गई से नास्ता लोंगी बाहर से यह भी कुछ किसी ने खाया पिया है पूजा बहुत अच्छे से हो गई है अपना प्रिसाद मंदिर में छोड़ दिया मुझसे बोलते मेरा प्रिसाद का है मैं तो अपना प्रिसाद लिए अपना प्रिसाद लिए बेरा प्रिसाद का है चलते चलते गायजी से भी मिलू है जाते जाते गायजी से भी मिलू है अब यहां पे रोकें इतली लेने गए अनास्ता की बती है इतली पूरे राश्ते में चुन्दी में लिए खड़ी होगे तो पल पही रखा भी नहीं है यह प्रिसाद मंदर में लगदे है कि हम लोग खाएंगे आदा अधा तो मंदिर से आने के बाद हम लोग सबसे पहले अपने घर के मंदिर में आशीरबात लेंगे और जो पंडित जी पूजा कटम होने के बाद हमें प्रिसाद दिया था ना वह हम दोनों को ही खाना है तो जो छोड रहते है न चुन्नी का उसी में में ले लिया तो कंटीनियू में उसी में पकड़ के लाई थैली में भी नहीं डाला वैसी पकड़े रही बस भगवान कासी बाद मंदिर मिले करते हैं कि बाद हम लोग पर साथ खा आयंगे दोनों लोगा दा दद आ गार फैसी खाना है जाए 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 जाए– जाना के है यार तुम पी सेव की क्या आलस कर दी आदा आ तक हैंगे वेट सेवाद आरा रहा है जो बीडियो बेले फेले पिर्फिसर पेलो जो बोल गए ती थी क्या गरम करूँ नहीं गैंगे जा गरम आप लाती बले में सेव खालो पी लाती हूँ ओ परिशाद बगवाजी असलिये का रही हूँ प्रसाद के रूप में श्युकार बढ़ देखें दिखें जाई हुआ। अरे परसाद ये खा रही हुए। मना सेव मुझे पसंद कम है। आज परसाद की रूप मैं सुपार बढ़ जी सुपार बढ़ जी ले अर्वास का मतलब को चाहत है। मैं इसमें यह ę क्या मतलँ बगों का परशाध है तो किया मंगा यह कुछ मंग नगां धुट की लिए दिखाऊंक, क्या मंगा यह कल आया, जै कल नहीं झादा कउलिदी प्रेंसक्ब मुझे उविंट कोलू एक रहा जी की सॉतिंगृ इसमें मैंने मंगाया है अपने गुपाल जी के लिए बहुत ही स्पेशल बहुत ही प्यारी चीज क्या है वह आपको ना मैं फोल की दिखाती हूं अभी कपसे excited थी मैं इसको मंगाने के लिए एक बार ओडर किया तो ये cancel हो गया अपने आप पता नहीं फॉन नहीं लगा जाने क्या तो रिटन हो गया और उसके बाद जब दुबारा मंगाई तब कल आया बुक करे मुझे आग 15 दिन हो गई एक बार रिटन गया लेकिन मैं इसके ल इतना पीप मार्ट दी खुलता भी नहीं तो जैसे आप लोगों गंदा जे इसमें क्या हो सकता है यह है मेरे गुपाल जी की सौपिंग बहुत ही क्यूट सा बहुत ही प्यारा सा मेरे गुपाल जी का डवल बैट देखने भी बहुत सुन्दर लग रहा है ना देखो अरे खोला नहीं जब मुझे इतना अच्छा लगा शोना शोना आए मेरे गुपाल जी का मेरे लड़ो कुपाल जी सौपिंग है यह पैकिंग देखनी जवर ज़स्त कर देते हैं यह लोग सच में बहुत अच्छा लग रहा यार सच में मैं इतनी सौपिंग की हूँ ना लेकिन मुझे यह सौपिंग अपनी लाइब की बहुत ही प्यारी सौपिंग लग रहे है सच में मेरा दिल खुछ हो गया देखो प्यारा लग रहा नहीं है यह गुपाल जी लिए 12 पेड मगाई हूं यह एक तकीया है एक गद्दा ह है यह दो दक्या है और यह उन के ऊडने का चादर रहने के लिए ऐसे और है तो यह मेरे कुपाल जी का डबल वेट वह त्यारा सा आप लोगों को अच्छा लगे ना तो कमेंट करके मुझे बताना जरूर कि आप लोगों को मेरा इक अपल जी का डबल बेट कैसा लगा comment करके मुझे बताना जरूर की अच्छा लगा आप लोगों को बैसे तो अच्छा ही लगएगा क्योंकि इतना प्यारा ही है पर रूम हें आप लोगंगे डरी तिर्मितन आपनेखिने ही एक तो ँलाके देल तो जरोर में पर आपथे को शित्च इस को सब्सक्राइब करोंगे चान्स ही नहीं कि पसंदि हो aí इस वाली ब्लोग का भी यहीं पेंड करती हूं आप लोगों को मिलती हूं नेस्ट ब्लोग में वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजे